नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Agro Darpan पर। Agro Darpan पर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे kapas ki fasal में अधिक टिंडे कैसे बनेंगे। तो कोई भी फसल हो उसमें शुरुआत से ही हमें खाद और पानी अगर सही मात्रा में देते हैं तो काफ़ी अच्छी बढ़वार फसल करती है और उसमें फूल और फल काफ़ी अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पर मैं आज इस आपको kapas ki fasal में शुरुआत से ही बताने जा रहा हूँ, बुआई से लेकर के जब फसल तीन साढ़े तीन महीने की हो जाती है तब तक इसमें क्या-क्या देना चाहिए ताकि फसल अच्छी तरह से बढ़वार कर सके और अच्छे टिंडे बन सके। तो मैं आपको बताता हूँ, जैसे बुआई के समय अगर आपके पास में गोबर खाद हो तो आपको गोबर खाद अवश्य डालना चाहिए। और इसके बाद में अगर आपके पास में गोबर खाद नहीं है तो आप DAP डाल सकते हैं, एमओपी डाल सकते हैं, NPK डाल सकते हैं। कौन सी खाद कितनी मात्रा में दें तो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आ, एक एकड़ में आपको DAP है वो 25 किलो लेना है, 25 किलो आप DAP ले सकते हैं। पोटास जो एमओपी है, म्यूरेट ऑफ पोटास, वो आप 25 किलो ले सकते हैं। ये तो बुआई के समय है। और अगर आपकी भूमि में क्षारीयता ज़्यादा है तो आप जिप्सम भी, भी डाल सकते हैं। जैसे एक एकड़ में दो बैग ले सकते हैं 50-50 किलो के, यानी एक एकड़ में 100 किलो आप जिप्सम भी डाल सकते हैं। इसके बाद में आपको समय पर पानी पिलाते रहना है। और जब फसल एक महीने की हो जाती है तो एक महीने की फसल होने पर आपको फसल में निराई गुड़ाई अवश्य करना है। निराई गुड़ाई का काफ़ी ज़्यादा रोल होता है क्योंकि फसल में खरपतवार बहुत ज़्यादा होता है। तो खरपतवार को हटाने के लिए और पौधों के पास की ज़मीन को काफ़ी अच्छा रखने के लिए, या आप ज़मीन को थोड़ा सा गीला रख सकते हैं, किसी तरह से आपको ज़मीन को ढीला रखने के लिए आपको इसमें निराई गुड़ाई की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो आप निराई गुड़ाई दो बार अवश्य करें और दोनों बार निराई गुड़ाई करने के बाद में आपको यूरिया का प्रयोग करना है। तो यूरिया का प्रयोग एक तो आप जैसे निराई गुड़ाई पहली बार एक महीने की फसल होती है उस समय करते हैं तो उस समय निराई गुड़ाई के बाद में यूरिया का प्रयोग करना है। और दूसरी बार जब आप फसल 50-55 दिन की हो जाती है उस समय निराई गुड़ाई करते हैं तो उस समय भी आपको यूरिया का प्रयोग करना है। यूरिया का प्रयोग आप एक बार और करें, तीसरी बार जब फसल 90 दिन की हो जाती है उस समय भी आपको यूरिया का प्रयोग करना है। तो तीन बार आप यूरिया का प्रयोग कर सकते हैं। और इसके अलावा जब फसल 30 दिन की होती है उस समय आपको DAP का भी थोड़ा प्रयोग करना है। 10-12 किलो एक एकड़ में आप DAP डाल सकते हैं। और 60 दिन की फसल होती है उस समय भी आप 10-12 किलो DAP डाल सकते हैं। ये एक एकड़ में मैं मात्रा बता रहा हूँ। और यूरिया आप डालते हैं तो हर बार आपको 10-12 किलो के हिसाब से डालना है और एक एकड़ में है 10-12 किलो। और पोटाश डालते हैं तो आप पोटाश भी डाल सकते हैं, 30 दिन के बाद में 10-12 किलो पोटाश डाल सकते हैं, 60 दिन के बाद में 10-12 किलो पोटाश डाल सकते हैं। और इसके अलावा अब आपको क्या करना है, जब फसल 2 महीने की हो जाती है और फूल आते हैं फसल में तो फूल आते समय आपको इसमें NPK आता है तेरह जीरो पैंतालीस, उसका स्प्रे करना है। तेरह जीरो पैंतालीस का स्प्रे आपको चार बार करना है। हर पंद्रह दिन के अंतराल पर आपको चार बार इसका स्प्रे करना है और हर बार आपको दो किलो एक एकड़ के हिसाब से लेते हुए 200 लीटर पानी में घोल बना करके आपको स्प्रे करना है। तो ये आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है टिंडे बनाने के लिए। सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा टिंडे बनाने के लिए तेरह जीरो पैंतालीस एन पी के स्प्रे आता है, वो आपको ज़रूर करना है ताकि फसल में काफ़ी अच्छे टिंडे बन सके। और वैसे फसल खाद कोई भी हो, फसल जब फसल में खाद देते हैं तभी तो फसल का विकास होता है और अच्छी बढ़वार करती है। तो सभी खादों का महत्वपूर्ण रोल होता है, लेकिन NPK जो तेरह जीरो पैंतालीस है उसका आपको स्प्रे अवश्य करना है। अब जैसे फसल तीन चार महीने की हो जाती है और टिंडे बन जाते हैं, उस समय सफ़ेद मक्खी का प्रकोप ज़्यादा होता है। तो सफ़ेद मक्खी के बचाव के लिए आपको इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट आठ एस एल या ट्राइजोफास चालीस ईसी का भी प्रयोग कर सकते हैं आप। तो इस तरह से इनका प्रयोग करके आप फसल को काफ़ी अच्छा बना सकते हैं। धन्यवाद किसान भाइयों।